Hello students, good morning. Today we are going to continue chapter 8 जिसकी की हाफ़ स्टोरी हम लोग प्रीवियस क्लास में कंप्लीट कर लिए थे। प्रीवियस क्लास तो ग्रामर की थी, लेकिन जब हेड स्टार का टर्न था, यानी कि वेंसडे को हम लोग half story the story of ice cream की जो है वो पढ़ लिए थे। सो, एक बार पहले उसको रिकॉल करेंगे देन फिर आगे बढ़ेंगे। पहले हम लोगों ने क्या पढ़ा था the story of ice cream में कि जो आइसक्रीम है वो क्या आप कभी भी बिना आइसक्रीम के समर को इमेजिनेट कर सकते हैं या आइसक्रीम को सुनते ही आपके मुँह में, आपके मन में सॉरी आपके मन में कैसे कैसे वर्ड्स आते हैं क्या क्या थॉट्स आता है डिलीशियस ठंडा ठंडा क्रीमी सो, सबसे पहले हम लोगों ने क्या देखा कि आइसक्रीम का इन्वेंशन जो है वो कहाँ पे हुआ? तो कुछ लोग मानते हैं कि आइसक्रीम जो है अलेक्जेंडर ग्रेट ग्रीस में उसका इन्वेंटर हुआ इन्वेंट हुआ। कोई मानता है कि जो रोमन के एम्परर थे उन्होंने सबसे पहले स्नो माउंटेन से जो स्नो आता था उससे आइसक्रीम खाया। कुछ लोगों का कहना था कि फ्रूट और जूस मिला के जो रोमन के एम्परर ने खाया, जिसको कि बहुत बार आप आजकल के डेट में कोला मिलता है ना, बर्फ़ को रब करके उस पर कोल्ड ड्रिंक ड्रिंक थोड़ा खट्टा मीठा ऐसा डाल के मिलता है। और कुछ लोगों का कहना था कि चाइना के जो राजा थे किंग थे किंग टैंग उन्होंने सबसे पहले 94 पीपल को रखा था आइसक्रीम बनाने के लिए, जो कि भैंस के दूध को गाढ़ा करके और उसमें क्रीम वगैरह डाल के शुगर और फ्लेवर के लिए केसर डाल के आइसक्रीम बनाते थे। नेक्स्ट हम लोग क्या देखें कि इटली में जो है वो कैसे आइसक्रीम पहुँचा तो इटली के जो फ़ेमस एक्सप्लोरर थे मार्को पोलो, वो एक बार चाइना गए थे और वहाँ से उसकी रेसिपी ले आए थे और इस तरह से इटली में भी चाइना का प्रचार, सॉरी, इटली में भी आइसक्रीम का प्रचार हो गया, चाइना का प्रचार हो गया बोल रही हूँ मैं। He certainly brought back a recipe for some kind of frozen dessert. वो पक्का ही कुछ ठंडे ठंडे डिजर्ट का रेसिपी लाए होंगे, जिसको कि लोगों ने बोला कि आइसक्रीम का रेसिपी लाए हैं। सो, इस तरह से हम लोगों ने आइसक्रीम जो रिलेटेड था उसका पूरा पढ़ लिए थे। अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में सबसे पहले मुगल लोग लाए थे आइसक्रीम फ्रोजन डिजर्ट, ठंडा मीठा डिजर्ट, जिसको कि कुल्फ़ी कहते थे। सो, कुल्फ़ी बनता कहाँ से है, यहाँ से हमको स्टार्ट करना था आज का पूरा अपना क्लास। तो आई होप आप लोगों को जो स्टोरी है वो रिकॉल हो गई होगी। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आगे से, जो है page number fifty two paragraph number two से।
Kulfi is a mixture of condensed milk, sugar, nut flavour of saffron. Saffron क्या होता है? केसर, ठीक है, जिसको कि खाने में फ्लेवर देने के लिए, स्वाद बढ़ाने के लिए और उसका एक खुशबू देने के लिए यूज़ किया जाता है। तो कुल्फ़ी जो है वो सबसे कुल्फ़ी क्या होती है? एक तरह का मिक्सचर होता है। मिक्सचर किस किस चीज़ का? एकदम गाढ़े कंडेंस मिल्क यानी एकदम गाढ़े दूध में चीनी और नट्स यानी कि मेवा का, जिसको कि केसर का फ्लेवर दिया जाए, केसर से उसकी खुशबू बढ़ाई जाए और स्वाद भी बढ़ता है। It is still made in some way as it was the Mughal period. आज भी जैसा मुगल पीरियड में ये बनता था वैसे ही कहीं कहीं पे ये आज भी वैसे ही बनता है। The kulfi maker put the mixture into the metal और क्ले कोन्स। कुल्फी मेकर जो है वो उस मिक्सर को एक क्ले के या मेटल के कोन में भर देते हैं। Then sealed it, then seal the cone with dough. Dough क्या होता है? आटा और पानी को मिला के जो लोई बनाते हैं, हम लोग भी मम्मी लोग को आपने देखा होगा, आटा और पानी को मिला के लोई बनाते हैं चिपकाने के लिए। तो उसको क्ले के बॉक्स को आटे और पानी से जो डॉट यानी लोई बनाते हैं उससे पूरा उसको सील कर देते हैं। सील करना मीन्स उसको अच्छे से पैक कर देते हैं। And place them in a large container of ice and salt to freeze. और फिर उसको एक बड़े से कंटेनर में जिसमें कि आइस हो और सॉल्ट हो उसमें रख देते हैं जमने के लिए। The Mughal emperor used to have snow brought down from Himalayas. Modern day kulfi maker simply put the mixture into the into a freeze. Mughal के टाइम पे क्योंकि तब इतना फ्रिज का आविष्कार नहीं था तो वो लोग हिमालय से बर्फ लाते थे और उसमें रखते थे। लेकिन आजकल तो लोग सिंपली बहुत ही मॉडर्न डे हो गया है, मॉडर्न सोसाइटी हो गया है, टेक्नोलॉजी बहुत आगे बढ़ गया है, तो सबके घर में फ्रिज है, फ्रीज़र है, तो हर कोई फ्रीज़र में रख देता है ठंडा होने के लिए, जमने के लिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे आइसक्रीम कोन की। कोन वाली आइसक्रीम आप लोग बहुत ही खाते हैं। दो, एक तो, दो जो कॉमन आइसक्रीम टाइप है, एक तो स्ट्रीट वाली जिसमें डंडी में आइसक्रीम लगा रहता है और एक कोन वाली आइसक्रीम। तो आइसक्रीम कोन का इन्वेंट कैसे हुआ उसके बारे में पढ़ेंगे। The ice cream cone was invented in America when an ice cream seller run out of container next door a maker of waffles, thin waffle like biscuit roll up in the waffle into a cone and the ice cream was served in that. Ice cream cone का इन्वेंट कहाँ हुआ? सबसे पहले अमेरिका में हुआ, जब एक आइसक्रीम बेचने वाला दो एक नेक्स्ट डोर यानी लोगों के घर घर जा जाकर वो आइसक्रीम बेचने लगा, अपने कंटेनर में आइसक्रीम लेके। जैसा अभी आप लोग देखते हैं वो अपना लेके आते हैं, कोन अलग रखे रहते हैं, आइसक्रीम अलग। लेकिन ये जो आज कल आइसक्रीम कोन है वो भी आप देखेंगे तो एक तरह का बिस्कुट टाइप का कुरकुरा ही होता है। वो पतले बिस्कुट वेफल्स, पतले पतले वेफल्स को मोड़ के और फिर उस पे ही आइसक्रीम को रख कर वो देते थे।
That was the beginning of the ice cream cone, the most environmental friendly from the from packaging. और वहीं से आइसक्रीम कोन की स्टार्ट हुई थी, जो कि बहुत ही इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी थी, यानी कि इन्वायरमेंट को नुकसान पहुँचाने वाली नहीं थी। Once a little boy wanted once a little boy wanted both ice cream and chocolate. अब देखिए चॉकलेट आइसक्रीम कैसे बना। एक बार एक छोटे लड़के को आइसक्रीम भी चाहिए था और चॉकलेट भी चाहिए था। However he did not have enough money to buy both. लेकिन उसके पास इतने पैसे नहीं था कि वो दोनों खरीद सके। He did not know what to do. उसको नहीं समझ में आ रहा था कि मैं क्या करूं। The shopkeeper then thought of chocolate covered ice cream. तब फिर शॉपकीपर दुकानदार को दिमाग आया कि वो आइसक्रीम के ऊपर चॉकलेट लगा के आइसक्रीम को चॉकलेट से ढक के दे दे, और इस तरह से चॉकलेट आइसक्रीम का आविष्कार हो गया। आजकल तो बहुत ही अच्छे अच्छे chocolate ice cream, vanilla ice cream मिलता है और आप सब इंजॉय करते हैं। बट इसका स्टार्ट कैसे हुआ था उस टाइम से। Ice cream is new ice cream is nourishing because it is made of milk and cream. Ice cream जो है वो बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिएंट वाला भी होता है, बहुत ही ज़्यादा पोषक देने वाला भी है। क्यों? क्योंकि ये मिल्क और क्रीम से बनता है और क्रीम भी कहीं ना कहीं जो है वो डेयरी प्रोडक्ट ही है। शुगर और honey is use to sweeten the ice cream. Sugar, चीनी और हनी यानी शहद का यूज़ किया जाता है आइसक्रीम को मीठा करने के लिए। Some plant product are added to make the ice cream smooth and firm. कुछ और भी पेड़ के प्रोडक्ट ऐड किए जाते हैं उसको एकदम स्मूथ यानी एकदम सॉफ्ट बनाने के लिए। All these things are stirred and blended in a mixing tank. इन सब को बहुत ही अच्छे से छोटा छोटा काट के बहुत ही अच्छे से मिक्स किया जाता है। आजकल तो लोग ब्लेंडर सीधे मिक्सर में डाल देते हैं और उसको काट के वो मिक्स भी कर देता है। This mixer is pumped into pasteurizer they where it is heated. फिर इसको एक पेस्चराइज करने के लिए रखा जाता है जिसमें कि वो गर्म होके, जैसे दूध को हम लोग उबाल के उसमें जो भी बैक्टीरिया रहता है उसको ख़त्म कर देते हैं, उसी तरह फिर उसको पेस्चराइज किया जाता है। The hot mixture the hot mixture is then whirled around under high pressure. फिर उस गर्म मिक्सचर को हाई प्रेशर में रखा जाता है। This make the mixture smooth and creamy. Finally it is then cool and freeze. और फिर उससे वो और ज़्यादा क्रीमी होता है और ज़्यादा स्मूथ होता है और फिर उसको ठंडा करने के लिए, जमने के लिए रख दे। जैसे ही जैसे वो ठंडा स्मूथ होता जाता है वैसे वैसे वो जमता जाता है। फ्रीजर में हम कोई भी चीज़ को रखते हैं तो ऐसे बड़ा कॉमन प्रोसेस है, आप लोग देखे ही होंगे अपने घर में। बहुत सारे लोग जो है वो दूध को एकदम बहुत देरी तक गाढ़ा करके उसमें हल्का सा काजू डाल के और उसको एक छोटे से कंटेनर में अगर आप रख देंगे फ्रीज़र में तो वो जम जाता है। उसको अच्छे से सील करके, ढक करके, अदरवाइज़ उस पर बर्फ़ जम जाएगा ना। In the freezer the mixture is constantly whipped up और this this keep the ice cream light and fluffy. Freezer के अंदर वो धीरे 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 विप्ड अप होता है और जिससे कि वो और ज़्यादा क्रीमी और फ्लफी यानी एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट आइसक्रीम हो जाता है। Next flavouring such as fruit, nut and chocolate chips are added. और उसमें आजकल तो बहुत ही चॉकलेट चिप्स वाले आइसक्रीम मिलते हैं, नट्स वाले आइसक्रीम मिलते हैं। उस पर फ्लेवर डालने के लिए आप अगर काजू डालना, पतले पतले छोटे छोटे पीस पीस के काजू, बादाम ये सब डाले जाते हैं और चॉकलेट चिप्स भी डाले जाते हैं, छोटे छोटे चॉकलेट भी डाले जाते हैं। After the flavouring is added the ice cream is packed and moved quickly to the hardened room. Here temperature below zero, below zero freeze it to the form in which we eat. Delicious is not it. और फिर इसके बाद उसको पैकेजिंग यानी पैक किया जाता है और फिर उसको वो हार्डनिंग रूम यानी जो एकदम ठंडा कूलिंग रूम होता है ना, स्टोरेज का, स्टोर करने का सामान रूम होता है पूरा एक बड़े बड़े जहाँ पे फैक्ट्री होती है, तो उसमें पूरा आप लोग मूवी में या सीरियल में देखे होंगे कि उस पूरे पूरा रूम ही जो है वो फ्रिज के जैसा होता है, ठंडा। उस रूम में ऐसे ही चीज़ों को स्टोर किया जाता है, जो चीज़ों के लिए टेम्परेचर जो है वो बहुत ही ज़्यादा ठंडा होना ज़रूरी है, उसको उस रूम में रख दिया जाता है और फिर उसी पैकेज को हम लोग लेते हैं और खाते हैं। डिलीशियस, स्वादिष्ट, क्या ये नहीं होता है? लास्ट में आपसे क्वेश्चन किया जाता है। सो इस तरह से ये जो चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके एक्सरसाइज और क्वेश्चन आंसर को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आपके लिए एक होमवर्क है कि आपको कौन से फ्लेवर का आइसक्रीम बहुत पसंद है, या फिर आपको आइसक्रीम नाम सुन के आपके माइंड में कौन कौन से वर्ड आते हैं, ऐसे थ्री वर्ड को आपको चूज़ करना है और फिर उस वर्ड से आपको थ्री लाइन बनाना है, यानी कि आपको within thirty words ice cream के ऊपर लाइक ऐसे जैसे ऐसे लिखते हैं आइसक्रीम के बारे में थ्री लाइन आपको लिखना है और उसका पिक ग्रुप में सेंड करना है। तब तक आप सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए और पढ़ते रहिए।